शनिबार की सुबह दस बजे राष्ट्रिय राजमार्ग इस्थिश चौदरी ढवा के सामने हाईवे किनारे खड़े ट्रक में पीछे से स्विफ्ट डिजायर कार घुस गई जिसमें की मौके पर दो बच्चों की मौत हो गई वही कार में सवार चार लोग गंभी रूप से घायल हुए हैं मिली जानकारी के अनुसर दिल्ली के उत्तम नगर निवासी गौरव अपने पूरे परिवार वा साडू के साथ दिल्ली से ब्रंदावन घूमने के लिए आये थे सुबा नौ बजे चौमवा अकबर पूर मद्दे इस्ते चौदी ढ़बा के सामने पहुँचे ही थे की कार अचानक हाई वे किनारे खड़े ट्रक में जागुसी जिसमें की मौके पर तीन बरसी है मायरा वा कपिल की मौत हो गई वही कार सवार गौरब, कोमल दीबान, रुची ठककर वा रुद्र ठककर गंबी रूप से घायल हो गए इस्थानिये निवासियों दोरा चाता पुलिस कोतवाली एवं एम्बूलेंस को सुचित किया गया लेकिन पौन घंटे तक ना तो कोतवाली पुलिसी गटना इस्थल पर पहुची और ना ही एम्बूलेंस ऐसे मैं घायल सड़क पर तरपते रहे आखिर में इस्थानिये लोगों ने घायलों को कार से बहान निकाला और निजी एस्पताल के लिए उप्चार के लिए भरती कराया चाता पुलिस द्वारा पंचनावा बरकर मिर्तक के शवों को पोस्ट माडम के लिए भीज दिया गया चाता पुलिस ने घटना के संबन में बताया कि इन्होंने रात में सफर किया नीन की जबकी आने के कांड यह हाथसा घटेत हुआ चौमवा से सौरफ ससोदिया की रिपोर्ट है यह थे संबस्के सधों आपने पुलिस को सुचा किया कि कितनी देर बाद पुलिस को नोच पुलिस को पहुं गया ता मैंने बलकम 25 दो प्लक हो एक गंटे से जादा हुए एमभू यह फिक्स जे दौव में से कोई प्लाद नहीं हो पोई अभी तक भी आज तक भी यह उसमें पैठे हुए एक रियक्ती की मत्रू होगे एक बच्ची की चार्ट में जड़ है जो ऑस्टिकल में एड़िया जाएज में बरवारिके में को सुचना दे दी गई है पी आरबी ने सत्काल प्रवार से ले जाने एड़िश कराया है और कंभव है कुर्टी जान बच्चा है लेटी होगे में